Hey everyone, I am Dr. Pavan Nagar from TCML and in this video मैं आपसे बात करूँगा Anterior and Posterior Triangle of Neckay ओपर And Triangle की बात करने से पहले आप सभी के लिए एक Announcement है और वो related है TCML Premium Plan से मतलब कि हम TCML वीडियो के अंदर जो भी Handwritten Notes ड्रो करते हैं या फिर जो भी मैं वीडियो के अंदर Notes शो करता हूँ अगर आपको इन से भी Notes की PDF को डाउनलोड करना है तो आप उसे कहां से डाउनलोड कर सकते हैं TCML Mobile Apps है And TCML Mobile Apps Play Store और App Store दोनों जगा पर अवेलेबल है And PDF डाउनलोड करने के लिए आपको TCML Premium Plan को परचेज करना पड़ेगा And TCML Premium Plan के अंदर आपको More Than 200 Handwritten Notes का एसेस मिलेगा मतलब कि जो Notes में वीडियो में ड्रो करता हूँ या फिर जो भी Notes आपको TCML की वीडियो में दिखाए देते हैं आप उन से भी Notes को एसेस कर सकते हैं And TC के साथ जो More Than 200 Notes हैं इनकी आप PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं और इनका Print Out भी निकाल सकते हैं And TC के साथ Premium Plan के अंदर आपको QBank भी मिलेगा TCML Capsule का Subscription मिलेगा And TCML Flux का Subscription मिलेगा And TC के साथ देखिए आपको जहां पर Price List दिखाए दे रही होगी 4, 1, 6, 1, 10 Month तो यह पूरी के पूरी Price List है और देखिए इसी के साथ मैं आपको एक और Announcement करना चाहता हूँ कि TCML Mobile App के अंदर जल्दी ही QBank and Test Series launch होने वाली है मतलब कि जो MBBS के अंदर हम 19 Subject पढ़ते हैं तो all 19 Subject का Separate QBank and Test Series 4 NEET PG हो गया INICT हो गया या फिर बोल दीजिए FMG exam हो गया overall सभी के लिए Test Series भी launch होने वाली है तो अगर हम यह launch करेंगे तो common सी बात है यह थोड़ी price है यह थोड़ी fluctuate होगी तो अगर आप अभी purchase करना चाहते हो तो कर सकते हो ओके तो यह बात हो गई अब हम आते हैं हमारे main point यानि की anterior and posterior triangle के ऊपर तो देखिए सबसे पहली बात तो यह कि anterior and posterior triangle इनका basis क्या है मतलब कि कब हम anterior बोलेंगे कब हम posterior बोलेंगे तो देखिए इसका answer है sternocleidomastoid muscle मतलब कि देखिए आपको अभी यहाँ पर neck में यह prominent muscle दिखाए दे रही होगी जिसे मैं rate से mark कर रहा हूँ इसके आगे जो triangle होगा उसे क्या बोलते है anterior triangle, sternocleidomastoid इसके पीछे जो triangle होता है उसे क्या बोलते है posterior triangle देखिए मैंने यहाँ पर वही लिख रका है rate वाली क्या है, this is sternocleidomastoid, इसके आगे जो होगा उसे क्या बोलेंगे anterior triangle इसके पीछे जो triangle होगा उसे क्या बोलेंगे posterior triangle of neck I hope आप मेरी बास समझ गए होंगे and देखिए नाम से सब कुछ clear है क्या है triangle है triangle है मतलब कि क्या मिलेगी three boundary मिलेगी और देखिए आपको इस lady की neck में posterior triangle तो एकदम clear दिखाए दे रहा है मतलब कि देखिए यह क्या है this is stundal cluedo mastoid नीचे की तरफ यह क्या है this is clavicle bone और पीछे की तरफ यह क्या है this is trepegeous overall जो blue color से triangle दिखाए दे रहा है यह क्या है this is posterior triangle okay and anterior triangle कहा होगा इसके आगे होगा तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर पूरा का पूरा क्या होता है anterior triangle okay I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे and इसी के साथ जो anterior triangle of neck होता है इसके अंदर total four triangle include होते है मतलब कि four triangles को एक साथ क्या बोलते है anterior triangle of neck okay and अब हम बात करते हैं anterior and posterior triangle की boundary जो की exam point of view से most important है तो सबसे पहले मैं बात करूँगा anterior triangles की end देखिए जो anterior triangle के अंदर anterior triangle के अंदर जो four triangle होते है इनके boundary और posterior triangle के boundary तो देखिए इन सभी triangle anterior के four और posterior triangle इन सभी के boundary को explain करने के लिए मैं एक common diagram बता रहा हूं आपको मतलब कि इसी diagram से आप सारे के सारे anterior triangle के boundary को explain कर सकते हैं all posterior triangle के boundary को explain कर सकते हैं तो और आज जो ये chart है this is very very important और देखिए सबसे पहली बात तो ये कि मैंने ये chart कैसे डो किया है तो देखिए मैं आपको यहां पर कुछ point highlight कर नहां हूं number first क्या है mandible bone, number second क्या है hyod bone, number third क्या है mastoid process, number four क्या है sternum, number five क्या है clavicle overall मैंने आपको बस five name, overall यहां पर मैंने five name को highlight किया मतलब की mandible, mastoid, hyod, sternum and clavicle अब बताईए कि जो यह है यह जो यह photo है यह मैंने कहां पर डो किया है and अब आप दिमाग लगाईए कि जो यह मैंने image है यह मैंने कैसे डो की है तो देखिए common से बात है भाई, आप सोचो, mandible यह कहा होती है, और यार, mandible jabon होती है जो हमारा lower lip होता है, वो comment से बात है, mandible से related है mastoid कहा होती है, कान के जस्ट पीछे, मतलब की ear के जस्ट पीछे high out कहा होती है, गले की bone, मतलब की larynx के जस्ट ऊपर, थोड़ी सी ऊपर होती है तो comment से बात है, आगे से क्या दिखेगी, anterior view से क्या दिखेगी, मुझे high out दिखेगी stendom यह भी कहा होती है, आगे की तरफ होती है, clevical यह भी comment से बात है, color bone है कहा होती है, आगे की होती है, overall, जो यह diagram आप देख रहे हैं, यह किसका diagram है this is the anterior view of neck, मतलब कि अगर मैं neck को आगे से देखता हूँ, तो मुझे ऐसी कुछ neck दिखाए देगी यानि कि अभी आप मेरे photo को लीजिए, यह वालिद लीजिए, देखिए, यह क्या है, this is mandible bone, यहाँ पर यह क्या होगी, this is sternum, okay यहाँ पर यह क्या होगी, this is clavical bone, okay, यही पर नीचे की तरब क्या होती है, high-odd bone, okay और मेरे ear है, इसके पीछे क्या होगा, mastoid process, overall, देखिए, जो भी मैंने 5 structure जहाँ पर mark की थी, mandible, mastoid, high-odd, sternum, clavical, overall, सारी के सारी कहाँ पर है, anterior side है, मतलब कि जो यह photo है, यह क्या है, this is the anterior view of neck, मतलब कि neck आगे से कैसे दिखाई देगी, okay, तो यह photo हो गया, and इसी photo से हम, all anterior triangles and posterior triangles की boundary को clear करेंगे, तो चलिए, अब हम आते हैं, हमारे main point, यानि की boundaries के उपर, और देखिए, बहुत ही simple है, and, देखिए, मैंने बताया था, कि anterior triangle, इसके अंदर आप four triangle पढ़ेंगे, कौन-कौन से, sub-mandibular, sub-mental, carotid and muscular triangle, देखिए, सब triangle है, triangle, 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 overall, सब कुछ triangle है, मतलब कि हमज़े क्या करना है, each triangle की three boundary read करनी है, मतलब कि, sub-mandibular triangle, इसके boundary के लिए, मेरे दिमाग में three point होने चाहिए, mental triangle, sub-mental triangle, इसके boundary के लिए भी मेरे mind में three point, carotid triangle, मेरे mind में three point, muscular triangle, मेरे mind में three point, occipital triangle, और supra-clavicular triangle, इसके लिए भी मेरे mind में three point होने चाहिए, I hope, आप मेरी बार समझ रहे होंगे, तो अब आते हैं एकदम speed से कि कैसे समझे देखिए बहुत simple है अगर आपने इस image को अपने दिमाग में set कर लिया तो आप each triangle की boundary को बिना रटे explain कर पाएंगे क्योंकि जो आपको दिख रहा है वही आपको triangle की boundary में बोलना है कोई भी रठने का नहीं है तो देखिए सबसे पहले मैं यहां पर बात कर रहा हूँ diagnostic muscle की क्योंकि muscle से बनाएगी भाई muscle चाब बोन वही बनाएगी triangle की boundary तो देखिए नाम से clear है कि digestrics Diagesta मतलब two belly होती है एक होती है आगे की तरफ एक होती पिछे की तरफ आगे को क। क्या बोला एंटियर बेल और जाफ तरी पीछे वाली को क्या बोला Posterior वाली मसल, mandible से टेच हैं, तो आप बोलेंगे कि सरी लाल वाला ये टेच है, अवराल, mandible कहा होती है, आगे कि साइड, तो common से बात है, जो belly, mandible bone से टेच होती है, this is anterior belly of digastric, and common से बात है, मेस्टोइड प्रोसेस से कहा होता है, ear के फीचे, कान के पीचे होगा, तो overall, कहां गया पीछे की तरफ गया, posterior side गया मतलब कि जो belly mastoid process से attach होती है, वो कौन सी होगी posterior belly of digustric कुछ रटने का ही नहीं है, okay I hope आप मेरी बात समझ गये होंगे तो मैं इसे erase कर देता हूँ तो मैंने digustric की बात कर ली कि कि कब कैसे anterior बोलना है, कैसे posterior बोलना है तो देखिए, जो posterior belly of digustric होती है इसी के साथ एक और मसल होती है जिसका नाम क्या है, stylohyode देखिए, नाम से clear है styloid process to styloid process to hyode bone मतलब कि इस मसल का one end hyode bone से attach होगा, और another end किस से attach होगा, styloid process से, okay तो अवराल, stylohyode, इसके लिए आपको क्या दिमाग में रखना है कि जब भी आप किसी triangle के boundary के अंदर, अगर posterior belly of digustric बोलते हैं, तो posterior belly के साथ आपको stylohyode muscle, ये वाली मसल आख बंद करके बोलनी है, क्योंकि ये दोनों क्या है, दी जार close friend बहुत ही close है, मतलब कि जहां तू जाएगा, महां में भी जाऊँगा और आपको देखिए, डाइग्राम से दिख भी रहा होगा कि जो ये yellow वाली है, ये क्या है posterior belly of digustric, एंड जो ये green वाली है, ये क्या है stylohyode muscle, तो अवराल दोनों एक साथ हैं तो अवराल, जब भी मैं किसी triangle के boundary के अंदर अगर posterior belly of digustric बोलूँगा तो मुझे another muscle कौन सी बोलनी है, stylohyode muscle, ओवराल, इन दोनों को एक साथ बोलना है, ओके आई होब आप मेरी बास समझ गए होंगे तो मैं इसे erase कर देता हूँ ओके, ये बात हो गई तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे number first triangle, यानि की submental triangle की तो देखिए, this is submental triangle एंद देखिए, इसकी triangle के boundary में आपको क्या दिखाए दे रहा है फोटो देखे बताइए, तो देखिए एक boundary है हो गई, एक boundary है हो गई, एक boundary है हो गई तो अवराल, submental की boundary कौन-कौन से मसल बनाती है anterior belly of digustric submental की boundary में posterior belly of digustric नहीं होती, only anterior होती है देखिए, मैं diagram देखे ही बोल रहा हूँ मतलब की right side की anterior belly of digustric भी होगी left side की anterior belly of digustric भी होगी और नीचे की तरब कौन सी होती है, higher bone तो अवराल, इसकी three boundary कौन बनाएगी, higher bone, right anterior belly of digustric, left anterior belly of digustric खतम देखिए, मैं सब कुछ diagram देखके बोल रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं पता मैंने क्या किया, इस diagram को अपने दिमाग में सेट कर लिया सब कुछ explain कर पाऊगे नमबर second triangle कौन सा है, submandibular triangle तो देखिए, यह क्या है, green वाला, this is submandibular triangle अब आप देखिए, जो आपको दिख रहा है, वही बोलिये, मतलब कि एक boundary कौन बनाएगी anterior belly of digustric another boundary कौन बनाएगी, यह दोनो मसल देखिए न, यह जो यह red वाला है, यह मनाएगी another boundary, तो red वाले के अंदर कौन है, यह दोनो मसल, posterior belly of digustric and stylohyod muscle, और third कौन ची है, this is mandible उपर की तरब क्या है, mandible overall, submandibular triangle की boundary, submandibular triangle की boundary में, number one कौन होगी, anterior belly of digustric, number two कौन होगी, यह दोनों की दोनो, posterior belly of digustric and stylohyod, and number three कौन होगी, mandible bone okay, देखिए, जो diagram में मुझे दिख रहा है, मैं वही बोल रहा हूँ I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे तो यह erase कर दिया अब हम आते है, number three number three कौन सी है, number third triangle कौन सा है, carotid triangle तो देखिए, this is number third triangle, और देखिए, आपको यहाँ पर एक मसल दिखाई दे रही होगी यह वाली, तो देखिए, यह क्या है this is sternocleidomastoid, जिसकी बात मैंने यहाँ की थी यह देखिए, मैंने बताया था न, यहाँ पर कि इस lady के अंदर, जो यह वाली prominent मसल है, जो यह वाली prominent है यही क्या है, sternocleidomastoid तो अवराल, देखिए, sternocleidomastoid के आगे कौन सा होता है, anterior triangle मतलब कि, यह पूरी के पूरी क्या है, this is sternocleidomastoid ओके, यह बात हो गई number second मसल कौनची है, यह वाली जो blue से में mark कर रहा हूँ, तो यह की यह वाली कौनची है this is omohyode muscle, omohyode मसल देखिए ऐसे vertical है, मतलब कि, कुछ पार उपर है कुछ पार नीचे है, तो अवराल vertical है, तो क्या बोलेंगे superior belly of omohyode inferior belly of omohyode देखिए, यह पर confuse मत होना diagnostic की कौन सी bellies है anterior और posterior omohyode की कौन सी bellies है superior, inferior diagnostic की superior और inferior belly नहीं है, क्यों नहीं है अरे भाई, attachment diagnostic muscle इसका one end attached to mandible another end attached to mastoid mandible आगे होती है, mastoid पीछे होती है, तो आप superior, inferior कैसे बोल सकते हो, क्या बोलना है mandible आगे है, मतलब anterior belly attach होगी, mastoid पीछे है, मतलब posterior belly attach होगी, खत्म उसे के साथ omohyode यहाँ पर आप anterior posterior belly नहीं बोल सकते हैं, क्यों नहीं बोल सकते हैं क्योंकि omohyode muscle देखिए, इसका attachment देखिए, one end attached to hyode bone, another end किस पे attach होता है escapella, okay escapella पे attach होता है, नीचे वाला, तो अवराल hyode bone उपर होती है escapella bone नीचे होती है, तो overall one end attached to hyode, यानी उपर, उपर मतलब superior another end attached to escapella bone तो escapella कहां होती है, नीचे होती है, तो overall आप anterior posterior नहीं बोल सकते, omohyode में क्या बोलना पड़ेगा, superior inferior बोलना पड़ेगा, I hope आप मेरी पास समझ रहे होंगे, number third muscle कौनची है, disease, यह कौनची है, trapeges muscle, trapeges muscle आपने देखा होगा, जो जीम विम करते हैं बंदे, वो बोलते हैं कि यार मुझे मेरी trapeges बनानी है मतलब की मतलब की, यह muscle कहा होती है, पीछे की side, this is the muscle of bake, bake की muscle होती है मतलब गरदन पे जश्पास यहां मिलेगी overall, trapeges muscle यह होती है पीछे की side, तो overall मैंने यहाँ पर three muscle की बात की, कौन सी sternocleidomastoid, omohyot and trapeges muscle, ओके तो इन तीनों muscle की जरुत हमें in future पढ़ने वाली है, मतलब carotid triangle, muscular triangle के अंदर पढ़ने वाली है तो मैं इसे erase कर देता हूँ हाँ तो देखिए यह हो गया and अब हम आते हैं हमारे number third triangle यानि की carotid triangle के उपर तो देखिए carotid triangle कौन सा है तो यह पूरा का पूरा, जिसे मैं blue से मार कर रहा हूँ this is carotid triangle and देखिए जो दिख रहा है वही बोलो यह वाली boundary में muscle कौन सी होगी यह दोनों muscle होगी, मतलब की posterior belly of diagnostic and stylohyod muscle खतम इस वाली boundary के अंदर कौन सी muscle होगी, यह वाली होगी, मतलब की superior belly of omohyod inferior नहीं होगी, ओके तो यह वाली boundary होगी, उसके बाद another कौन सी बची, तो यह blue वाली यह blue वाली इसमें कौन सी muscle होगी, यह वाली muscle होगी, मतलब की sternocleidomastoid overall, character triangle के boundary में 3 muscle कौन कौन सी होती है मतलब की 3 boundary कौन कौन सी मिलके बनाती है, तो देखिए, एक वाली boundary में include होगी, posterior belly of diagnostic and stylohyod second boundary में include होगी, superior belly of omohyod, third boundary में include कौन होगी, sternocleidomastoid यानि की SCM I hope आप मेरी बास समद गए होगे तो overall, character triangle के boundary भी finish होती है, बहुत simple है जो इस photo में दिख रहा है, वही बोलना है, कुछ भी रटने का नहीं है, okay number third, number four muscular triangle, तो देखिए, this is number four muscular triangle and इसकी boundary कौन सी है, तो मैं थोड़ा highlight करता हूँ, तो देखिए, इसकी boundary है, ये वाली, एक ये हो गई, मतलब कि एक imaginary line खीची, देखिए, ये imaginary line है मतलब कि mid line है, कैसे खीची highode bone to sternum, यहाँ पर ऐसे हमने एक line कीची, mid line कीची okay, तो एक boundary ये हो गई second boundary कौन सी होगी, ये वाली third boundary कौन सी होगी, ये वाली तो वाला देखिए, ट्राइंगल बन गया एक, ये ट्राइंगल बन गया, okay end देखिए, जो दिख रहा है, वही बोलना है, ये वाली boundary कौन बनाएगी, mid line, mid line कीची हमने, mid line अभे body के सेंटर में है न भाई, देखिए sternum है, तो एक दो mid line हो गया, right up और left up ने डिवाइड हो गयी body, तो this is mid line, कहां से कहां है hyode bone to sternum, जो दिख रहा है वही बोलना है, number second ये वाली मसल कौनची होगी मतलब कि ये वाली कौनची होगी, तो answer क्या है, superior belly of homo hyode, number third जो ये green वाली है ये कौनची होगी sternocleidomastoid, अरे भाई देखिए रहा है ये sternocleidomastoid ही तो है मतलब एरियज करता हूँ, ये देखो देखिए, ये वाली मसल कौनची है ये वाली मसल कौनची है, this is sternocleidomastoid, तो अवराल एक boundary ये बनाएगी, तो अवराल क्या-क्या हुई sternocleidomastoid हुई, this is superior belly of omohired हुई, और third कौनची हुई, this is midline अवराल, muscular triangle की three boundary की बात भी मैंने कर ली तो आई होब आप समझ के होंगे जो photo में दिख रहा है वही बोलना है, रटने का कुछ नहीं अब हम आते हैं हमारे posterior triangle के उपर, तो देखिए posterior triangle के अंदर भी two triangle include होते हैं, कौन-कौन से occipital triangle and supra-clavicular triangle नाम से clear है भाई supra-clavicular मतलब की कहा होगा, clavical bone के उपर present होगा, occipital मतलब थोड़ा पीछे की तरफ होगा तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं posterior triangle की boundary की यह posterior triangle होता है, इसकी boundary क्या होती है तो देखिए, जो मैं अभी blue से mark कर रहा हूँ, यह पूरा का पूरा क्या है this is posterior triangle, मतलब की मैंने बताया था, आगका पता हो तो कि this is sternocleidomastoid, इसके आगे कौन से होते हैं, anterior triangle पीछे कौन से होते हैं, posterior triangle तो देखिए, जो यह blue वाला है यह पूरा का पूरा sternocleidomastoid के पीछे है, तो अवराल जो दिख रहा है वही बोलना है, तो अवराल this is our triangle, ओके तो एक मसल कौन सी होगी, यह वाली मसल कौन सी होगी, तो this is sternocleidomastoid तो one boundary यह बनाएगी अनुदर मसल कौन सी है, यह वाली यह कौन सी है, this is strepegious तो second boundary यह बनाएगी नंबर थर्ड कौन सी है, यह वाली मतलब की clavical bone तो नंबर थर्ड boundary यह बनाएगी ओवराल, posterior triangle की boundary में कौन कौन सी structure होती है तो one boundary में होगी sternocleidomastoid, another boundary में होगी strepegious muscle and another boundary में होगी clavical bone I hope आप मेरी बास समझ रहे होंगे तो this is posterior triangle, एंद देखिए जो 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 posterior triangle है, यह किसके base पे two parts में divide होता है, मतलब की हमने जो posterior triangle है, इसे two parts में divide किया, occipital triangle और supraclavical triangle, तो इसका basis क्या है, तो देखिए, वो भी आपको diagram से दिख रहा है, देखिए जो यह पीली वाली line है जो यह yellow वाली line है, यह इस पूरे के पूरे, इस पूरे के पूरे triangle को two parts में divide कर रही है, कौन? यह yellow वाली line, तो देखिए, यह yellow वाली line क्या है? This is inferior belly of omohyode overall, inferior belly of omohyode, इसके base पे हम posterior triangle को two parts में divide करते हैं, मतलब की occipital triangle and supraclavicular triangle everything is clear on this image I hope आप मेरी बास समझ गए होंगे and देखिए, अब तो यार अब आप से कोई पूचे, कि what is the boundary of occipital triangle? भाई, इसमें कुछ नहीं है 2 second में answer, this is trapegious, यह कौनजी है, this is inferior belly of omohyode, this is sternocleodomastoid, खतम अब आप से कोई पूचे, what is the boundary of supraclavicular triangle? भाई, जो दिक रहा है भाई, बोल दे, sternocleodomastoid clavical bone and inferior belly of omohyode I hope आप मेरी बास समझ गए होंगे तो अबराल, इसी के साथ हमारी anterior and posterior triangle के वीडियो यहीं पर finish होती है, and I hope आपकी काफी चीज़े clear हुई होगी, इस वाली वीडियो का main target क्या है यह वाला photo, यह वाला photo और यह वाला photo इन दोनों photo को अगर आपने real human पर apply कर दिया, तो आपके लिए all triangles की boundary बिलकुल simple है, आप within second answer दोगे, यह ले anterior triangle, यह ले posterior triangle, यह ले four anterior triangle की boundary, यह ले two posterior triangle की boundary, okay and bye झालाँ